Good morning class one. Okay, now we have already learned the tables from 1 to 10. हमने 1 से लेके 10 तक की हमने टेबल्स लर्न करी हैं। Okay, now we are ready to do our self practice exercise 6C. अब 6C exercise में क्या करना है वो हम देखते हैं, ठीक है। तो पहले एक्सरसाइज में हमने क्या सीखा था, जब भी हम दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं उसमें पहला नंबर इज़ ऑलवेज ग्रुप्स, है ना। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है सिक्स और यहाँ पे लिखा है थ्री, तो सिक्स हो गए ग्रुप्स और थ्री हो गया कि एक ग्रुप में कितने आइटम्स हैं, ठीक है। सिक्स ग्रुप्स, हर एक ग्रुप में थ्री आइटम्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो टोटल हो गए एटीन यूनिट्स हो गए। ओके, अब ये आगे जो ग्रुप है और पीछे जो नंबर ऑफ आइटम्स है ये आपको याद रखना पड़ेगा। आगे आप ग्रुप्स लिखेंगे, नंबर ऑफ ग्रुप्स, और पीछे वाले में लिखेंगे नंबर ऑफ आइटम्स, और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर आ जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपकी एक्सरसाइज सिक्स सी में जो पहला क्वेश्चन है उसमें जो फर्स्ट पार्ट है उसमें यहाँ पे ग्लासेस बने हुए हैं, हर ग्लासेस में पेन्स हैं और आपको ये टोटल पेन्स काउंट करनी है मल्टीप्लाई करके। तो हम क्या करेंगे, और आपको दो सर्कल्स दिए हुए हैं आगे और आपको इनको मल्टीप्लाई करके टोटल पेन्स का आंसर निकालना है। तो व्हाट वी विल डू, हम सबसे पहले ग्रुप्स करेंगे। पहला नंबर क्या होता है, पहला आगे नंबर होता है ग्रुप्स, तो हम यहाँ पे ग्रुप्स काउंट करेंगे। ग्रुप्स कैसे काउंट करेंगे, एक एक ग्रुप, वन ग्रुप, ये हो गया one group, two group, three, four, five, six, seven, seven हो गए सेवन ग्रुप्स, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेवन, ठीक है। अब इसमें से कोई भी एक ग्रुप पकड़ लो, जैसे कि मैंने ये ले लिया वन ग्रुप। अब इस एक में कितनी पेन्स हैं, कितनी पेन्स है इसमें, वन टू थ्री फोर फाइव, कितनी है इसमें फाइव, तो हम यहाँ लिखेंगे फाइव। अब हम टेबल बोलेंगे जो हमने टेबल्स लर्न करी है, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो ये टोटल थर्टी फाइव पेन्स हो गई। आया समझ में, ठीक है। अब इसी में सपोज करो क्वेश्चन नंबर सी है जहाँ पे स्ट्रॉबेरीज बनी हुई हैं, रेड रेड स्ट्रॉबेरीज बनी हुई हैं, ग्रीन कलर की लीव्स हैं, और हमें मल्टीप्लाई करके ये टोटल निकालनी है कि टोटल कितनी स्ट्रॉबेरीज हैं। तो हम क्या करेंगे, हम आगे वाला नंबर पहले लिखेंगे। आगे वाला नंबर क्या होता है, नंबर ऑफ ग्रुप्स। तो यहाँ पे नंबर ऑफ ग्रुप्स काउंट करें, one two three four five six, six groups हो गए, तो हमने लिख लिया यहाँ पे सिक्स ग्रुप्स। अब हम कोई भी एक ग्रुप पकड़ेंगे, जैसे हमने ये एक पकड़ लिया। अब इसके अंदर कितनी स्ट्रॉबेरीज हैं एक में, एक में है वन टू एंड थ्री, यहाँ पे लिख दिया हमने थ्री। अब ये हुआ सिक्स थ्री ज़ा एटीन। तो टोटल हो गई एटीन स्ट्रॉबेरीज। ओके, इस तरीके से हमें एक्सरसाइज 6C में जो आपका पहला क्वेश्चन है उसमें आपको आगे ग्रुप्स लिखने हैं काउंट करके, और पीछे एक ग्रुप में कितने आइटम्स हैं वो लिखने हैं। यहाँ पे आपको ग्रुप्स लिखने हैं काउंट करके, और सेकंड में एक ग्रुप में कितने आइटम्स हैं वो आपको लिखने हैं, मल्टीप्लाई करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। Okay, now coming to question number two. Question number two is basically your dodging. आपने जो भी टेबल्स लर्न करी हैं उसकी डॉजिंग का क्वेश्चन है। अलग अलग वहाँ पे मल्टीप्लिकेशंस के सम्स दिए हुए हैं, नंबर्स दिए हुए हैं, आपको मल्टीप्लाई करके आंसर निकालना है। जैसे कि एट फाइव ज़ा, तो आप एट की टेबल बोलेंगे, एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट फाइव ज़ा फोर्टी। ओके, इसको करने के लिए आपको टेबल्स बहुत अच्छी तरह लर्न होनी चाहिए। अब यहाँ पे सिक्स की टेबल बोलेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, लाइक this. यहाँ पे नाइन है, नाइन फाइव ज़ा, तो नाइन के टेबल बोलेंगे, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन नंबर टू में जो अलग अलग डॉजिंग्स दी हुई हैं वो डॉजिंग्स आपको करनी है। Okay, now coming to question number three. Question number three हमारी वर्ड प्रॉब्लम्स है, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम्स है। इसमें आपको आ, वर्ड प्रॉब्लम समझ के आपको इसके मल्टीप्लिकेशन करने हैं। तो वर्ड प्रॉब्लम्स का जो कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन जो मल्टीप्लिकेशन है वो आप खुद करेंगे। आपको उसके लिए टेबल्स लर्न होनी चाहिए। अगर आपको टेबल्स लर्न नहीं है तो पहले आप टेबल्स लर्न करना, उसके बाद ये एक्सरसाइज करिएगा। ओके, चलिए अब इसको प्रॉब्लम्स को समझते हैं। Question number three, answer the following. इसमें पहला क्वेश्चन है, there are five vase. Vase क्या होते हैं? वेज होता है फूलदान। घर पे आपके वेज होंगे जिसके अंदर फूल रखते हैं, है ना। कईयों के घर में आपने देखा होगा कि फूलदान होते हैं, उसके अंदर रंग बिरंगे फूल रखते हैं, तो इसको वेज कहते हैं। So there are five vase. कितने वेज हैं? One two three four five, five vase हैं। And there are five flowers in each vase. हर एक वेज में फाइव फ्लावर्स हैं। तो अब बताना है कि टोटल कितने फ्लावर्स हैं। तो यहाँ पे भी हमें क्या करना है, वही चीज़ करनी है जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में करेगी, नंबर ऑफ ग्रुप्स और एक में कितने। ठीक है, तो यहाँ पे कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पे आप लिखेंगे फाइव। और एक वेज में कितने फ्लावर्स हैं, one two three four five. यहाँ पे लिखा है ना, there are five flowers in each vase, मतलब हर एक में पांच फ्लावर हैं। तो हर एक में अगर पांच फ्लावर हैं तो पांच यहाँ करेंगे। अब फाइव फाइव ज़ा टेबल बेल के जो भी आंसर आएगा वो आप यहाँ लिखेंगे और वही आंसर आपको यहाँ लिखना है, there are n number of flowers all together. यहाँ पे टोटल फ्लावर्स आपके आ जाएंगे।
Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। There are eight baskets, यहाँ पे एट बास्केट्स हैं, बिल्कुल हैं, one two three four five six seven eight. There are three apples in each basket, हर एक बास्केट में तीन एप्पल हैं। ओके, तो टोटल ग्रुप्स कितने हो गए? One two three four five six seven eight. और ग्रुप्स कहाँ लिखते हैं हम? आगे। अब इसमें से एक ग्रुप ले लेंगे और एक ग्रुप में कितने एप्पल्स हैं? थ्री एप्पल्स हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में भी लिखा हुआ है और यहाँ पे पिक्चर भी बनी हुई है, थ्री एप्पल्स हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे थ्री। अब आप टेबल बोलेंगे एट का थ्री तक, जो भी आंसर आएगा आप यहाँ लिखेंगे, वही आंसर आप यहाँ लिखेंगे और आपका आंसर आ जाएगा there are an number of apples in all. Okay, now there are five fish tanks in a shop, there are four fishes in each tank, how many fishes are all together. एक शॉप में पाँच फिश टैंक हैं, फिश टैंक जिसमें हम फिशेस रखते हैं, ठीक है, पाँच हैं, one two three four five. हर एक फिश टैंक में फोर फिशेस हैं, हर एक में फोर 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 फिशेस हैं। तो टोटल ग्रुप्स कितने हो गए? One two three four five. तो हम आगे लिखेंगे number of groups which is five. और हर एक ग्रुप में, मतलब एक फिश टैंक में कितनी फिशेस हैं? वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पे लिखेंगे फोर, मल्टीप्लाई करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। Okay, question number D, Ankit has seven flags, there are two stars in each flag, how many stars are there all together. Ankit के पास सेवन फ्लैग्स थे, ये सेवन फ्लैग्स हो गए। हर एक फ्लैग पे टू स्टार्स लगे हुए हैं, टू स्टार्स लगे हुए हैं हर एक फ्लैग में। तो अब हमें बताना है टोटल कितने स्टार्स हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले हम ग्रुप काउंट करेंगे। One two three four five six seven, हमने सेवन ग्रुप्स लिख लिए, ठीक है। उसके बाद हर एक में कितने स्टार्स हैं, एक ग्रुप में, एक फ्लैग में टू स्टार्स हैं, तो हमने यहाँ पे लिखा टू। अब हम सेवन का टेबल बोलेंगे, सेवन टू ज़ा, और हमारा आंसर आ जाएगा जो हमें यहाँ पे और यहाँ पे लिखना है। Okay, now last question, there are four plates on the table, table पे फोर प्लेट्स हैं। There are ten toffees in each plate, हर एक प्लेट में टेन टॉफीज हैं। How many toffees are there in all, सारी मिला के कितनी टॉफीज होंगी। तो यहाँ पे भी हम ग्रुप्स काउंट करेंगे, पहले one group, two group, three group, four group, तो ये लिख लिया हमने फोर। और हर एक ग्रुप में कितनी टॉफीज हैं, हमको बताया हुआ है टेन टॉफीज हैं, हर एक में टेन टॉफीज हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे टेन, मल्टीप्लाई करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। इस तरीके से आपको करनी है आपकी exercise six C and you have to submit. And this will be the end of this chapter, chapter 6. In the next class, we'll move to the next chapter, which is chapter 7. Okay, class? Thank you.